नमस्कार दोस्तों, मैं कर्ण सिंह Aadhar Academy के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत करता हूं। बच्चों, जैसे जो मेंस में सेकंड पेपर है, सेकंड पेपर में जो पब्लिक Administration है, तो आज हम लोग पब्लिक Administration सिलेबस को डिस्कस करने वाले हैं। तो पहले तो हम लोग इस मेंस के पब्लिक Administration जो सिलेबस दे रखा है, ये एक फिलहाल कहने के लिए एक यूनिट है, लेकिन जो पहले लोक प्रशासन ऑप्शनल सब्जेक्ट था तो उसका करीब करीब कहा जाए तो पच्चीस परसेंट पार्ट इन्होंने पहले जो ऑप्शनल सब्जेक्ट होते थे लोक प्रशासन, उसका पच्चीस परसेंट सिलेबस इन्होंने इसमें रखा हुआ है लोक प्रशासन में। तो चलिए हम लोग पहले आज थोड़ा सा सिलेबस को देखेंगे और सिलेबस को कि हमारा जैसे ये द्वितीय प्रश्न पत्र में किस पार्ट में इसको रखा गया है लोक प्रशासन को, तो जो सेकंड पेपर है यानी द्वितीय प्रश्न पत्र है, तो उसके खंड आ में यानी फर्स्ट भाग में जो पांच यूनिट दी गई हैं, तो ये पांचवी जो यूनिट है तो पांचवी यूनिट में इसको रखा गया है, फर्स्ट पार्ट के पांचवी यूनिट। क्या नाम दिया गया है इसका, टॉपिक है इकाई का यूनिट का, तो इसका लोक प्रशासन के प्रबंधन, प्रशासन एवं प्रबंधन यानी Administration and Management इसका नाम दिया है इन्होंने यूनिट में। और ये ध्यान रखिएगा इसको यूनिट किस में रखा गया है, तो यूनिट फाइव में यानी इकाई पांच में रखा गया है। जैसे इसमें प्रशासन एवं प्रबंधन में सबसे पहले तो प्रशासन एवं प्रबंधन का अर्थ यानी प्रशासन का भी अर्थ और प्रबंधन का भी अर्थ आपको आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, चाहे ट्वेंटी वर्ड्स हो चाहे फाइव मार्क हो। दूसरा फिर प्रशासन की प्रकृति, तो प्रशासन और प्रबंधन की प्रकृति कैसे है और प्रशासन का यानी महत्व क्या है लोक प्रशासन का। फिर विकसित एवं विकासशील समाजों में लोक प्रशासन की क्या भूमिका है, यानी उसका लोक प्रशासन जो है तो विकसित समाज जो है या विकसित देशों में और जो विकासशील देश हैं, जो विकासशील समाज हैं, उनमें इसका रोल क्या है लोक प्रशासन का, वो टॉपिक दे रखा। इस पे आपसे डायरेक्ट दो सौ शब्द का क्वेश्चन पूछेगा जब भी पूछेगा। और विकसित <clears throat> समाज में लोक प्रशासन भूमिका या विकासशील समाज में भूमिका साठ नोट चाहिए, अलग अलग करके पूछ सकता है। दूसरा, एक विषय के रूप में लोक प्रशासन का जो विकास इन्होंने दे रखा है कि एक विषय के रूप में यानी लोक प्रशासन का ओरिजिन कब हुआ और उसके बाद एक किस किन चरणों से गुजरा है और इसका विषय के रूप में इसका विकास कैसे हुआ है, तो ये इन्होंने एक विषय के रूप में लोक प्रशासन का जो विकास है इसको भी उन्होंने टॉपिक दे रखा है। ये भी फुल क्वेश्चन बनता है और अलग अलग स्टेज बाय यानी चरणों को पूछेगा तो इस पे आपसे साठ नोट्स भी पूछ सकते हैं। नेक्स्ट, नवीन लोक प्रशासन, ये न्यू पब्लिक Administration जो रखा है तो न्यू पब्लिक Administration के जो गोल हैं यानी लक्ष्य क्या था नवीन लोक प्रशासन का, नवीन लोक प्रशासन के उद्देश्य क्या है, ये आपसे साठ नोट्स में ही फाइव मार्कर में पूछ सकते हैं। एक नवीन लोक प्रशासन का मान लीजिए कि ओरिजिन कैसे हुआ और उसका फिर महत्व क्या है, और नवीन लोक प्रशासन की अवधारणाएं क्या थी, तो ये आपसे फुल क्वेश्चन यानी 200 शब्दों में भी यानी 11 मार्कर में भी आपसे इलेवंथ मार्कर में भी पूछ सकता है। नेक्स्ट बच्चों की लोक प्रशासन की जो सिद्धांत है, इन्होंने कहने के लिए इसको एक शब्द एक टॉपिक में रख दिया है कि लोक प्रशासन के सिद्धांत, लेकिन अब ये ध्यान रखिएगा इस लोक प्रशासन सिद्धांत में ये लंबा टॉपिक है, इसमें कई चीजें आपको पढ़नी पड़ेगी। जैसे इसमें लोक प्रशासन सिद्धांत में एक तो साइंटिफिक जो मैनेजमेंट है, वैज्ञानिक प्रबंधन का सिद्धांत, दूसरा फिर शास्त्रीय सिद्धांत, तो वैज्ञानिक प्रबंधन का सिद्धांत भी आपको पढ़ना पड़ेगा इसमें। वैज्ञानिक प्रबंधन का सिद्धांत ये किसका दिया हुआ है, तो टेलर का। तो जो टेलर साहब के बारे में आपसे फुल क्वेश्चन और शॉर्ट नोट्स भी पूछेंगे, तो जो टेलर ने दिया है क्या, वैज्ञानिक प्रबंधन का सिद्धांत। दूसरा इसी में जैसे आपसे ये शास्त्रीय सिद्धांत भी पूछेगा, तो इसी में आपको शास्त्रीय सिद्धांत जो गुलिक साहब ने दिया है, तो शास्त्रीय सिद्धांत जो लूथर गुलिक का योगदान और किसका, तो फेयोल, हेनरी फेयोल का। तो शास्त्रीय सिद्धांत मुख्यतः जो प्रवर्तक इसके माने जाते हैं वो हेनरी फेयोल माने जाते हैं। तो हेनरी फेयोल और गुलिक और उर्विक का क्या योगदान रहा इसमें शास्त्रीय सिद्धांत में, तो गुलिक उर्विक योगदानों को भी पूछ सकता है। नेक्स्ट आपका इसमें ब्यूरोक्रेसी यानी नौकरशाही सिद्धांत भी पूछेगा, ये नौकरशाही सिद्धांत भी इसमें आ जाएगा। नौकरशाही जो सिद्धांत है तो इनको हम तीनों को क्लासिकल थ्योरी में रखते हैं, शास्त्रीय सिद्धांत में इन तीनों को समाहित करते हैं। इसके अलावा जो व्यवहारवादी उपागम आया, व्यवस्थावादी उपागम आए, वो भी आपसे ये <clears throat> लोक प्रशासन के सिद्धांत के अंतर्गत पूछे। कहने के तो इन्होंने सिलेबस में एक टॉपिक रखा है लोक प्रशासन के सिद्धांत, लेकिन इसमें वैज्ञानिक प्रबंधन के सिद्धांत, शास्त्रीय सिद्धांत, नौकरशाही सिद्धांत, व्यवस्थावादी <clears throat> उपागम और व्यवहारवादी उपागम, इनको सबको भी आपसे ये पूछा जा सकता है। जैसे थोड़ा से अभी ध्यान रखिएगा, इसके बाद <clears throat> इन्होंने सिलेबस में दे रखा है तो अवधारणाओं को दे रखा है। कुछ ये अवधारणा यानी जो कंसेप्ट है कि <clears throat> शक्ति क्या होती है, शक्ति किसे कहते हैं, शक्ति के स्रोत क्या होते हैं, सत्ता और शक्ति में अंतर क्या होता है, या अथॉरिटी और शक्ति में क्या अंतर होता है। साथ ही साथ आपको जो उत्तरदायित्व को इन्होंने उत्तरदायित्व को समाहित किया है, तो उत्तरदायित्व एवं जो प्रत्यायोजन यानी जो लाइबिलिटी है और डेलीगेशन है, तो उत्तरदायित्व और प्रत्यायोजन क्या होता है, इसके बारे में भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो उत्तरदायित्व और प्रत्यायोजन के बारे में पूछा जाएगा। इसके अलावा जैसे संगठन के जो सिद्धांत हैं, संगठन के सिद्धांत में कौन आता है, तो पद सोपान और फिर नियंत्रण का क्षेत्र और आदेश की एकता। तो पद सोपान, नियंत्रण का क्षेत्र और आदेश की एकता, ये भी इन्होंने जैसे संगठन के सिद्धांत तो बहुत सारे सिद्धांत यानी लाइन एंड स्टाफ एजेंसी जो होती है यानी सूत्र और सहायक एजेंसी, तो उनके बारे में भी आपसे सूत्र और स्टाफ के बारे में पूछ सकता है। लेकिन ये मेन इन्होंने टॉपिक क्या देख रखा है संगठन सिद्धांत में, तो तीन सिद्धांतों की यानी पद सोपान का सिद्धांत, नियंत्रण का क्षेत्र यानी स्पैन ऑफ कंट्रोल और आदेश की एकता यानी यूनिटी ऑफ कमांड, यानी तीन ही इन्होंने सिलेबस में दे रखा है, इनको तीनों को हमको पढ़ना पड़ेगा। फिर इसके बाद हमारे पास दे रखा है लोक प्र, लोक प्रबंधन के जो नवीन आयाम है, यानी जो न्यू पब्लिक मैनेजमेंट है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं शार्ट में एनपीएम। तो एनपीएम के बारे में भी आपसे क्वेश्चन पूछेगा। साथ ही साथ इन्होंने परिवर्तन का प्रबंधन, यानी जो आज हमारे यहाँ समय के साथ साथ जो भी प्रशासनिक क्षेत्र में आवश्यकताएं लोगों को जो बढ़ती जाती हैं देश के लोगों की, तो उनको सबको जो परिवर्तन है उसका परिवर्तन का प्रबंधन कैसे किया जाए, ये टॉपिक दे रखा है। इसके बाद फिर उन्होंने लास्ट में क्या दे रखा है, डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन यानी विकास प्रशासन। विकास प्रशासन अपने आप में एक भारी भरकम टॉपिक है, इसमें भी कई सब टॉपिक बनते हैं। तो इन्होंने जो सिलेबस में दे रखा है, तो ये जो अवधारणाओं में तो इस शक्ति, सत्ता, प्राधिकारी, उत्तरदायित्व, प्रत्यायोजन को दे रखा है। और इन्होंने संगठन के सिद्धांत में तो पद सोपान, नियंत्रण का क्षेत्र और आदेश की एकता को दे रखा है। इसके अलावा फिर नवलोक प्रबंधन और परिवर्तन का प्रबंधन और विकास प्रशासन को इन्होंने दे रखा है। अब थोड़ा सा जैसे इनको यदि हम टॉपिकों को बांट करके पढ़ें बच्चों, यदि टॉपिकों को हम लोग डिस्कस करते हैं मान लीजिए बांट करके इनको इनको ये ध्यान रखिएगा। सबसे पहले तो हम लोगों को जो पढ़ना पड़ेगा कि लोक प्रशासन का अर्थ क्या है या प्रशासन का अर्थ क्या है, प्रबंधन का क्या अर्थ है, और लोक प्रशासन की प्रकृति कैसी है एवं लोक प्रशासन का इंपॉर्टेंस यानी महत्व क्या है। नेक्स्ट टॉपिक फिर आएगा हमारा कि विकसित एवं विकासशील देशों में लोक प्रशासन की क्या भूमिका है। तो विकसित और विकासशील देशों में लोक प्रशासन की भूमिका क्या है, तो विकसित और विकासशील देशों में, तो यहाँ पास ये ध्यान रखिए कि प्रिंटिंग मिस्टेक हुआ है, यहाँ पास देशों में होना चाहिए कि लोक प्रशासन क्या रोल है वो पढ़ना पड़ेगा। तो यहाँ तो हमको लोक प्रशासन का अर्थ, ये <clears throat> लोक प्रशासन को जितनी भी डिफिनेशन दी गई उनको सबको पढ़ना है, फिर लोक प्रशासन प्रकृति को पढ़ना है और लोक प्रशासन महत्व को। ये इन पर तीनों पे शॉर्ट नोट भी पूछे जा सकते हैं। लोक प्रशासन की प्रकृति या महत्व को लेकर के आपसे 200 शब्द का भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ट्वेंटी वर्ड तो इन्हीं में से कोई भी फैक्ट आपको निकाल के पूछे। नेक्स्ट, <clears throat> विकसित एवं विकासशील देशों में लोक प्रशासन की भूमिका है, तो एक पूरा टॉपिक एक क्वेश्चन ही बनता है जो विकसित एवं विकासशील देशों में लोक प्रशासन की भूमिका के समझाइए या महत्व बताइए, तो ये हमसे 200 शब्द में क्वेश्चन राइट पूछे। एक विषय के रूप में लोक प्रशासन का विकास कैसे हुआ, इसके जो स्टेजेस बाई यानी चरणों बाई चरणबद्ध कैसे विकास हुआ, इनको जैसे पांचवें चरणों में विकास हुआ, फिर जो छठा चरण हमारा जो आज एनपीएम का युग चल रहा है, तो इनको हमको पांच छह चरणों को एक फुल क्वेश्चन भी पूछ सकता है, दो शब्द में इस पर क्वेश्चन बनेगा और इस पर ट्वेंटी वर्ड्स काफ़ी बनते हैं, क्योंकि जो एक विषय के रूप में विकास हुआ तो जो जिन्होंने जितनी बुक्स लिखी गई हैं लोक प्रशासन के विषय पर, तो उन पर हमसे क्वेश्चन पूछेगा ट्वेंटी वर्ड्स। फाइव मार्कर एक आपसे स्टेज भी पूछ सकता है कि सिद्धांतों का युग किसको कहते हैं, या एक विषय के रूप में लोक प्रशासन का जो <clears throat> कैसे विकास हुआ, तो इसके बारे में आपसे कि प्रथम चरण, द्वितीय चरण, तृतीय चरण और चतुर्थ चरण के बारे में एक एक चरणों के बारे में भी क्वेश्चन। नेक्स्ट, जैसे नवीन लोक प्रशासन है तो नवीन लोक प्रशासन के उदय के कारण क्या रहे, आपसे उदय के कारण को आपसे सिर्फ इस शॉर्ट नोट्स में पूछ सकता है। साथ ही नवीन लोक प्रशासन के लक्ष्य क्या था या नवीन लोक प्रशासन का उद्देश्य क्या था, ये आपसे पांच नंबर में पूछ सकता है। फिर इसके बाद जैसे इन्होंने जो नवीन लोक प्रशासन पे ध्यान रखेगा, इस पे आपसे कई दो तीन शॉर्ट नोट्स बनते हैं और फुल क्वेश्चन डायरेक्ट एक पूछ सकता है कि नवीन लोक प्रशासन विभिन्न पक्षों का उद्घाटन कीजिए या नवीन लोक प्रशासन के ये जो अद्यतन प्रवृत्तियों का व्याख्या कीजिए, तो आपसे फुल क्वेश्चन पूछ सकता है। साथ में दो तीन इसमें शॉर्ट नोट्स भी बनते हैं। नेक्स्ट जैसे लोक प्रशासन का जो सिद्धांत टॉपिक, तो अभी जैसे इसमें डिस्कस कर रहे थे, तो इसमें हमको तीन चार टॉपिक आपसे पूछेगा। जैसे मान लीजिए एक तो साइंटिफिक मैनेजमेंट जो है, तो वैज्ञानिक प्रबंधन को पूछेगा। तो वैज्ञानिक प्रबंधन हमसे जो टेलर साहब ने जो पूरा अपना सिद्धांत दिया है तो साइंटिफिक मैनेजमेंट का, तो उनकी पूरी थ्योरी, और इस पे ध्यान रखिएगा साइंटिफिक मैनेजमेंट में आपसे कई शॉर्ट नोट्स बनते हैं। एक तो आपसे जितनी भी इन्होंने टेलर साहब ने बुक्स लिखी है, क्योंकि वैज्ञानिक प्रबंधन के प्रवर्तक थे, तो एफ डब्ल्यू टेलर के बारे में आपसे यानी फ्रेंसिक विंस्लो जो टेलर कहा जाता है, या तो एफ डब्ल्यू टेलर के बारे में आप इनकी बुक्स और अभी ट्वेंटी परसेंट सब पूछे जाएंगे। इन्होंने कौन कौन सब सिद्धांत का प्रवर्तन किया, तो आप सब सिद्धांत को इनके पूछे जाएंगे, चाहे इनका कि कारखाना मैनेजमेंट का हो यानी प्रबंधन का हो, तो सब चीज़ इनके सिद्धांतों पर हमको पूरे क्वेश्चन तैयार करने पड़ेंगे। तो वैज्ञानिक प्रबंधन में कई खुद ही टॉपिक में कई शॉर्ट नोट्स बन जाते हैं और पूरा साइंटिफिक मैनेजमेंट को आपको दो शब्द में पूछ सकता है। इसके अलावा फिर इसमें हमसे शास्त्रीय सिद्धांत के बारे में, तो यानी हेनरी फेयोल का योगदान, तो हेनरी फेयोल का शास्त्रीय सिद्धांत में क्या योगदान रहा, लूथर गुलिक और उर्बिक का शास्त्रीय सिद्धांत में क्या योगदान रहा। अब इनके जो शास्त्रीय सिद्धांत के उन्होंने जो संगठन के सिद्धांत के में इन्होंने कितने नियम बताए हैं, तो जैसे मान लीजिए इन्होंने दस नियम बताए, फिर गुलिक ने जैसे पोस्टकार्ड का जो सिद्धांत दिया, तो इनके सबको हमको शॉर्ट नोट में भी एक पूछेगा। साथ ही साथ इनकी जो बुक्स लिखी गई हैं, चाहे हेनरी फेयोल ने शास्त्रीय सिद्धांत बुक्स लिखी हो, चाहे डब्ल्यू <clears throat> या लूथर गुलिक ने लिखी हो, चाहे एल उर्बिक यानी लिंडल उर्बिक ने लिखी हो, तो इन पर भी हमसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। साथ ही जैसे जो नौकरशाही सिद्धांत यानी ब्यूरोक्रेसी, तो नौकरशाही सिद्धांत पर भी हमसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और नौकरशाही के सिद्धांत यानी मैक्स वेबर के जो सिद्धांत हैं, जो उन्होंने नौकरशाही सिद्धांत और सकारात्मक जो नौकरशाही को बताया है, तो इसके बारे में भी हमसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नेक्स्ट ये ध्यान रखिएगा, इसके अलावा भी जैसे हमसे नौकरशाही में यानी वेबर के अलावा भी जिससे व्यवस्थावादी या व्यवहारवादी उपागम के बारे में भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ये कहने के लिए लोक प्रशासन जो सिद्धांत है, तो लोक प्रशासन के जो प्रमुख सिद्धांत हैं तो उनको हमको चाहे शास्त्रीय सिद्धांत हो, चाहे नौकरशाही सिद्धांत हो, चाहे वैज्ञानिक प्रबंधन का सिद्धांत हो, इन पे हमको डेप्थ में तैयारी करनी पड़ेगी और इन पे सब पे भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। नेक्स्ट आ जाए बच्चों कि जैसे जो इन्होंने अवधारणा में दिया है, तो शक्ति किसे कहते हैं, तो शक्ति किसे कहते हैं, सत्ता किसे कहते हैं, इनको थोड़ा सा हमको बहुत अच्छे से समझाना होगा, क्योंकि इन पर आपसे शॉर्ट नोट से क्वेश्चन बनेंगे शक्ति पर, जैसे सत्ता पर, तो शक्ति सत्ता दोनों की तुलना पर तुलनात्मक क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे। दूसरा, जैसे मान लीजिए अथॉरिटी है, तो अथॉरिटी क्या होती है, सत्ता और यानी पावर एंड अथॉरिटी में अंतर क्या होता है, और दोनों की एक कंपेरिजन में क्वेश्चन इन तीनों के परिप्रेक्ष्य में पूछे जाएंगे। इन्होंने जैसे उत्तरदायित्व एवं जो प्रत्यायोजन दिया है, तो ये ध्यान रखिएगा कि उत्तरदायित्व क्या होता है, प्रत्यायोजन क्या होता है। तो पहले तो हमको इनको जानना समझना पड़ेगा कि जैसे किसी अधिकारी का यदि उसको अधिकार दे दिया जाए, यानी प्रत्यायोजित कर दिया जाए अधिकारों को, लेकिन यदि उसका उत्तरदायित्व ना हो, जैसे क्योंकि हमारे यहाँ जैसे प्रशासन में जो होता है, जो हायरार्की पे, तो हायरार्की पे यानी पद सोपान पे जो उच्च पदों पर बैठा होता है उसके पास पूरे प्राधिकार होते हैं, लेकिन वो अपने सबॉर्डिनेटों को भी अधिकार देता है, लेकिन उत्तरदायित्व तो उसी अधिकारी का होता है। इसके बारे में सब हमको इस क्वेश्चन अवधारणा समझानी पड़ेगी। और फिर प्रत्यायोजन है, जैसे प्रत्यायोजन मान लीजिए हमारे यहाँ कोई उच्च अधिकारी है, उसके पास बहुत सारे अधिकारों का संग्रह हो जाता है। जब बहुत सारे अधिकार उसके पास इकट्ठा हो जाते हैं प्राधिकार, तो उनको कुछ प्राधिकारों को क्या करता है, प्रत्यायोजित करता है, लेकिन वो अपने विश्वसनीय व्यक्तियों को प्रत्यायोजित करता है, लेकिन अंतिम रूप से उत्तरदायी कौन माना जाता है, तो जो व्यक्ति अधिकार सौंपता है वही उत्तरदायी माना जाता है। तो इसीलिए उत्तरदायित्व प्रत्यायोजन क्या होते हैं, प्रत्यायोजन के सिद्धांत क्या हैं, इनको सबको सिद्धांतों को भी हमको पढ़ना पड़ेगा अच्छे से, तो इनको हम लोग डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट, जैसे जो इन्होंने टॉपिक दे रखा है जो संगठन के सिद्धांत का, आप ये ध्यान रखिएगा जो संगठन के सिद्धांत हैं, तो पद सोपान का इंग्लिश में हम लोग इसको क्या कहते हैं, तो हायरार्की कहते हैं। तो हायरार्की के बारे में यानी पद सोपान के बारे में, पद सोपान के सिद्धांत क्या होते हैं, और उच्च से निम्न क्रम का जो क्रम होता है कि उच्च अधिकारी से लेकर निम्न वर्ग तक का, जैसे हमारे प्रशासन में देखते हैं तो एक उच्च अधिकारी जैसे हमारे मान किसी सचिवालय के लेते हैं तो जो उसका प्रमुख सचिव होता है सबसे शीर्ष पर बैठा होता है, और जो क्लर्क होता है नीचे सबसे एलडीसी वो सबसे निम्न पद सोपान में बैठा होता है। तो ये पद सोपान का पूरा हायरार्की यानी उच्चा नीच जो क्रम है वो हमको पूरा अच्छे से तैयार करना पड़ेगा। नेक्स्ट, इनका नियंत्रण का क्षेत्र यानी जो स्पैन ऑफ कंट्रोल है कि कोई भी अधिकारी है उसकी एक सीमा होती है और एक निश्चित सीमा तक ही वो अपने कर्मचारियों को नियंत्रित कर सकता है। तो मान लीजिए एक उच्च अधिकारी है, वो अपने अधीनस्थ कितने ज्यादा से ज्यादा कर्मचारियों को नियंत्रण कर सकता है, उसके क्या सिद्धांत हैं। जैसे ग्रेकुनाथ साहब ने इसके लिए एक फार्मूला भी दिया है कि नियंत्रण के क्षेत्र के बारे में हमको पूरा कंसेप्ट इसका समझना है, और इसको शॉर्ट नोट्स भी इन सभी पे जितने भी संगठन के सिद्धांत दिए हैं तीनों, पद सोपान और नियंत्रण का क्षेत्र और आदेश की एकता, इन पे शॉर्ट नोट्स भी आपसे पांच नंबर में पूछेगा।
और साथ ही साथ इनसे फुल क्वेश्चन एक एक पर पूछ सकता है। तो वहाँ पर फिर पद सोपान के सिद्धांत क्या हैं और उसके लिए पद सोपान का क्रम कैसा होता है, और तो इनको सबको हमको समझाना पड़ेगा, और उसका महत्व क्या है और इसके गुण और दोष दोनों क्या है। जैसे इसी प्रकार जो नियंत्रण का क्षेत्र है, नियंत्रण का क्षेत्र जो नियंत्रण के विस्तार का क्षेत्र जो समझाया गया है इसके द्वारा गिरकुनास द्वारा फार्मूला, और जो विभिन्न सब जो प्रशासन सिद्धांत के जो विद्वान थे उन्होंने जो इसको समझाया उसको हमको पूरा समझाना पड़ेगा। जैसे यूनिटी ऑफ कमांड कहा जाए तो यूनिटी ऑफ कमांड मतलब आदेश की एकता, कि एक एक जो निम्न अधिक निम्न कर्मचारी है उसका एक ही बॉस हो, एक से अनेक बॉस होंगे तो किसका आदेश सुने या किसका वो आदेश को पालन करे, वहां पास दिग्भ्रम की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। तो इसीलिए जैसे आदेश की एकता का जो सिद्धांत है तो यूनिटी ऑफ कमांड, ये आज डिफेंस में कहा जाती है पूरी तरह से लागू है। तो डिफेंस में तो पूरी तरह से लागू है, लेकिन और जगह प्रशासन में पूरी तरह से लागू नहीं हो पाया है। तो जैसे आदेश की एकता का जो सिद्धांत है तो इसका कैसे अनुपालन किया जाए, और जैसे हमारे यहाँ सामान्यतः व्यवहार में कहा जाए तो एक अधिक करीब ऐसा होता है कि एक जो निम्न स्तर का कर्मचारी होता है उसके कई बॉस होते हैं, कई अधिकारियों के आदेशों का सबका पालन करना पड़ता है। इसीलिए यूनिटी <clears throat> जो आदेश की एकता का सिद्धांत है, इसकी थ्योरी क्या है, यानी इसके सिद्धांत क्या है और इसकी अवधारणा क्या है, और इस पर आदेश की एकता का कैसे पालन किया जाए, और किसने <clears throat> अंदर एक अधिक उच्च अधिकारी के अंतर्गत कितने <clears throat> यानी कैसे इसका हायरार्की में या एक अधिकारी एक कर्मचारी को एक से ज़्यादा अधिकारियों को अपने उच्च अधिकारियों का आदेश का पालन कर, कैसे किया जाए, इनके बारे में सब हमको समझाना पड़ेगा। इसी के बारे में गैंग प्लैंक का सिद्धांत दिया था किसने, तो हेनरी फेयोल ने दिया। तो उन्होंने एक्चुअली पद सोपान के बारे में दिया था, लेकिन ये आदेश की एकता के संबंध में भी लागू होता है। जैसे जो नवीन आयाम है लोक प्रशासन, नवीन आयाम में इन्होंने तीन टॉपिक को रखा है, लोक प्रबंधन के जो नवीन आयाम है और परिवर्तन का प्रबंधन, एवं फिर इन्होंने विकास प्रशासन। इन्होंने लोक प्रबंधन के जो <clears throat> नवीन आयाम है तो जिसको हम लोग आज नव लोक प्रबंधन कहते हैं, तो इसके अंतर्गत पहले तो हमसे एनपीएम के बारे में यानी नव लोक प्रबंधन के बारे में क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो नव लोक प्रबंधन को हमको अच्छे से तैयार करना है और इस पर आपसे साठ नोट्स और फुल क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि नवीन लोक प्रबंधन की अवधारणा क्या है और नवीन लोक प्रबंधन के गोल क्या है यानी लक्ष्य क्या है, तो इनको थोड़ा से हमको अच्छे से तैयार करना पड़ेगा। तो एनपीएम के बारे में हमसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। नेक्स्ट के जो परिवर्तन का प्रबंधन, यानी जो आज हमारे यहाँ समाज में, प्रशासन में, पूरे देश में जो भी परिवर्तन हो रहा है, तो अंतिम रूप से कौन हमारे यहाँ सब इसको नियंत्रित करने कार्य कौन करता है, उसको अनुशासित करने कौन कार्य करता है, प्रशासन करता है। इसलिए परिवर्तन के प्रबंधन के संबंध में भी हमसे साठ नोट्स और फुल क्वेश्चन इस पर भी पूछे जाएंगे। ट्वेंटी वर्ष यहाँ से भी निकाल के पूछे। लास्ट जैसे जो विकास प्रशासन है, तो विकास प्रशासन, प्रशासनिक विकास और विकास प्रशासन।
दोनों जैसे आज भी हमारे यहाँ ये <clears throat> कि पहले मुर्गी आया कि पहले अंडा आया कि अंडे से मुर्गी आई, तो ये लेकर के आज भी विवाद है। तो इसीलिए कि विकास से हमारे यहाँ प्रशासन स्थापित हुआ, ये प्रशासन ने हमारे यहाँ विकास किया। और ये जैसे विकास प्रशासन ने जो टॉपिक रखा है, तो विकास प्रशासन की अवधारणा क्या है, विडनर साहब ने विकास प्रशासन को क्या डिफाइन किया, कैसे डिफाइन किया, विकास प्रशासन का उद्देश्य क्या है, विकास प्रशासन का महत्व क्या है, विकास प्रशासन का लक्ष्य क्या है, इन सब पर भी हमसे शॉर्ट नोट्स भी पूछे जाएंगे और इस पर भी फुल क्वेश्चन पूछा जाएगा और ट्वेंटी वर्ड्स यहीं से निकाल करके पूछेंगे। तो बच्चों ये ध्यान रखना है कि इस पर जो हमसे महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन सब पूछे जाने हैं, तो जैसे तीन थ्री मार्कर हैं, फाइव मार्कर हैं, इलेवन मार्कर, तो ही प्रकार के क्वेश्चनों को हम करवाएंगे अच्छे से। हमारी जैसे वर्तमान में ऑफलाइन क्लासेस भी चालू हैं, जो मेंस की हमारी सत्ताईस तारीख से क्लास स्टार्ट हो चुकी है। तो हमारे जो बच्चे मान लीजिए इस लोक प्रशासन और सब पढ़ना चाहते हैं, अच्छे से मेंस करना चाहते हैं, हमारे यहाँ ऑफलाइन क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ इनको हम लोग ये ऑनलाइन में भी कुछ टॉपिक तो करवाएंगे, जैसे यूट्यूब पे भी हमारे लेक्चर कुछ डले रहेंगे, लेकिन क्रम से जो है ये ऐप पे हमारे पूरा लोक प्रशासन का पूरा सिलेबस डला होगा, पूरा सिलेबस यानी लेक्चर डले होंगे पूरे सिलेबस का। तो करीब करीब ये मान के चलें कि इसको हमारा पच्चीस से तीस लेक्चर जाएगा लोक प्रशासन में, और पच्चीस तीस लेक्चर में पूरा समाप्त हो जाएगा लोक प्रशासन। ये पच्चीस तीस लेक्चर आपको ऐप पर भी हमारे मिल जाएंगे। साथ ही साथ ये कुछ इसके लेक्चर जो भी हैं कुछ टॉपिक, तो चार छः टॉपिक हम यूट्यूब पर भी हमारे आपको मिलेंगे, तो यूट्यूब पर भी इसके लेक्चर मिलेंगे। अब इस पर जैसे मान लीजिए ट्वेंटी वर्ड्स क्या क्या पूछा जाएगा, क्या क्या फाइव मार्कर में क्या कैसे पूछा जाएगा, कैसे लिखेंगे उसको, और इलेवन मार्कर क्वेश्चन को कैसे लिखेंगे, और उसमें इलेवन मार्कर क्वेश्चन में क्या क्या देंगे दो सौ शब्दों में, तो इनको सबको हम डिस्कस करेंगे और एक एक टॉपिक को, हर टॉपिक को बारे में उस पर जितने भी इन्होंने टॉपिक ये दे रखा है, तो हर टॉपिक के बारे में हम इस पर मान लीजिए फाइव मार्कर, थ्री मार्कर, सब पर इस पर हम डिस्कस करेंगे। तो बच्चों चलिए अब नेक्स्ट हम लोग आगे क्लास में मिलेंगे, पूरे प्रिपरेशन के साथ हम लोग अब तैयारी करेंगे अच्छे से। तो हम भी पूरे अच्छे से एक एक टॉपिक को लेकर के अभी कुछ आपको मिलेंगे यूट्यूब पर भी। साथ ही साथ इसके अलावा ऑफलाइन हमारे क्लासेस जो चालू हैं लगातार, तो उस पर भी आप सेवाएं ले सकते हैं। तो <clears throat> धन्यवाद बच्चों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में पुनः।